राजद के द्वारा अररिया के पूर्व सांसद सरफराज आलम को अररिया लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के लिए टिकट नहीं देने पर AIMIM पार्टी ने उनके घावों पर मलहम लगाने के लिए पार्टी में आने के लिए उनका स्वागत किया है। AIMIM पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता आदिल हसन ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर जमकर प्रहार कर कहा कि भले ही वो एमओआई समीकरण का फॉर्मूला अपनाते हैं, मुसलमान का वोट प्यारा है, लेकिन वो बिहार में मुस्लिमों का लीडरशिप नहीं चाहते। आदिल ने कहा कि लालू प्रसाद यादव के परिवार सीमांचल गांधी स्वर्गीय तस्लीम उद्दीन के दोनों बेटे सरफराज आलम और शाहनवाज आलम को टिकट बंटवारे के नाम पर भाई भाई के बीच दूरी ही पैदा नहीं कर रहे हैं, बल्कि बायस भी लड़ा रहे हैं। तो AIMIM सुप्रीमो असदुद्दीन ओवैसी ने उसे गले से नहीं लगाया, बल्कि जो कि हाट विधानसभा सीट से AIMIM का टिकट देकर विधायक भी बनाया था। आगे सुनिए उन्होंने और क्या कुछ कहा।
साहब का कहे, क्योंकि एक तस्लीमुद्दीन साहब के बेटे जो शहनवाज मियाँ, वो एमआईएम का देन है, एमआईएम की, एमआईएम का सदका है जो वो एमएलए बने, क्योंकि उनको तो साया, बाप का साया हट गया था कि तेजस्वी यादव ने खंजर घोप दिया था तो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने सीने में से लगाया, लेकिन उन्होंने उन्होंने खंजर घोपा है। आज फिर तेजस्वी यादव लालू जी ने भाई भाई को लड़वाया है, आज फिर भाई भाई को लड़वा रहे हैं। ये तो सीमांचल में जो मोहब्बत रहती थी, अमन रहता था, लोग भाई भाई को जोड़ता है। लालू जी और लालू जी का परिवार ये तो चाहता है कि दोनों भाई में दूरियां हों, क्योंकि ये मुसलमानों की लीडरशिप नहीं चाहते हैं। ये चाहते हैं कि शहाबुद्दीन परिवार को दूर कर दें, अनवारुल हक साहब के परिवार को दूर कर दें, गफूर साहब के परिवार को दूर कर दें, तनवीर हसन साहब एमएलसी जैसे शख्सियत था उसको उनको कर दिया। बतलाइए ना कि उनतीस सीट पर अशफाक करीम साहब भी उनके चले गए। बट हंड्रेड परसेंट इंशाल्लाह उतारेगी।
अररिया से प्रत्याशी उतारेंगे।
और हम चाहते हैं कि मजबूत से चुनाव हो, बिहार के मुसलमानों को और बिहार के पिछड़ों को, सीमांचल के लोगों को एक क़यादत देनी है। उसमें हम दिल खोलकर अख्तरुल ईमान साहब की क़यादत में, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, अकबर साहब की सरपरस्ती में इंशाअल्लाह बिहार में चुनाव लड़ेंगे।
तो सरफराज जी को टिकट नहीं दिया राजद के द्वारा तो क्या क्या ए I am I am में जगह मिलेगा?
ये बहुत अफसोस की बात है भाई, एमआईएम में इस्तकबाल सबका है, सबका एमआईएम में इस्तकबाल है। हम चाहते हैं कि सीमांचल में हर बिरादरी की लीडरशिप खड़ी हो। टिकट का जितना भी हम जहां भी घोषणा किए, सेवेंथ फेज तक हम पाटलिपुत्रा हो, जहानाबाद हो, वाल्मीकि नगर हो, बेतिया हो, गोपालगंज हो, शिवहर हो, काराकाट हो, बक्सर हो, हम चुनाव लड़ेंगे। फाइनल नाम बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ऐलान करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
वेलकम है उनका, सरफराज आलम का वेलकम है पार्टी में।
हाँ, उनका वेलकम सा एकदम दिल खोल के सरफराज साहब का वेलकम है, दिल खोल के। इवन उनका क्या कहते हैं, जो वहाँ के एक बहुत चर्चित साहब थे, हैदर हैदर बाबा साहब, उनके परिवार के लोग का वेलकम है। हम सबको चाहते हैं जो भी सीमांचल के लोग हैं, जिसने सीमांचल के लिए, जिनके बाप दादा ने, जिनके लोगों ने सीमांचल के लिए लड़ाई लड़ी, सीमांचल के विकास में साथ दिया, हम हर परिवार को चाहते हैं कि आइए और सीमांचल को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के साथ कंधा से कंधा मिला के अख्तरुल ईमान साहब के साथ मिलकर सीमांचल को और बिहार को एक नई क़यादत दीजिए।
शुभ नाम सर।
आदिल हसन है।